महिला जूनियर कोच केस मामले में सरदार संदीब सिंग को पद से हटाए जाने और गिरफतारी की मांग को लेकर विभिन यूनियन ने चंडिगण में परदर्शन किया हरियाना भर से करीब 15 से ज्यादा यूनियन सरदार संदीप सिंग को मंत्री मंडल से हटाने और गिरफतारी की मांग कर रहे हैं संदीप सिंग के विरोत में भारी संख्या में परदर्शनकारी पंचकुला चंडिगट बॉर्डर पर पहुँचे इस दोरान पंचकुला पुलिस और परदर्शनकारीयों के बीच आगे बढ़ने को लेकर धक्का मुक्की भी हुई परदर्शनकारियों को रोकने के लिए चंडिगड पंचकुला बॉर्डर पर हाॉसिंग बोर्ड के पास चंडिगड पुलिस और पंचकुला पुलिस ने डबल बैरिगेटिंग की हुई थी परदर्शनकारी महिला जूनियर कोच मामले में संदीप सिंग के खिलाफ कारवाई करने की मांग कर रहे थे लेकिन परदर्शनकारियों को पंचकुला पुलिस ने चंडिगर पंचकुला बॉर्डर पर रोग दिया लगभग बीस अलग-लग संग्ठनों से आई परदर्शनकारियों ने हाथों में मुख्यमंतरी अपना बयान वापिस लो की तख्ती पकड़ी थी परदर्शनकारियों ने साफ चेतावनी दे की आज का ये परदर्शन सिर्फ ट्राइल है अगर सरकार ने संदीब सिंग को बरखास्त ना किया तो इससे भी बड़ा परदर्शन होगा जगमती सांगवान, उशा, अखिल बाते जनवादी महिला समीती के राष्टे उपाध धैक्स और राजे की मास अचिव और अने को जन संगठनों के साथ ही यहाँ पर उपस थी था आज क्या परदर्शन किस मांग को लेके किया गया, कितनी यूनियंस इसमें शामिल है इसके अंदर 20 से उपर संगठन हर्यारा के शामिल है और संदीप सिंग जो है, उन्होंने एक एथलीट, जो हमारी होनहार एथलीट है उसके साथ जो योन इंसा करी है, हम मांग करते हैं कि उनको कैबिनेट से हटाया जाए पहले भी उन्होंने पावर की पोजीशन से उसके ओपर अपराद किया है अभी भी वो अगर cabinet मेरते तो लड़की को नहीं मिल सकता इसी तरह से हम यह मांग करते हैं कि कुष्टि संग की जो रटाय जाने की मांग करी है हमारी कुष्टि की खिलारियोंने उनको भी हटाया जाए और जो पिडिता लड़की हारियाना की उसको पूरी सुरक्षा दी जाए और जो जाच है इस पूरे मसले की वो पंजाब हरियाना हाई कोट के जो जज हैं उनकी निगरानी में इसकी जाच की जानी चाहिए और खिलारी रड़कियों की सुरक्षा के लिए हर मैक में के अंदर और हर एसोशीशन फेडरेशन के अंदर यो निंसाविरो दिकमेटियां बनाई जानी चाहिए और ये जो खेलों का आलम है इसको सुरक्षित बनाने के लिए हर जग है के ऊपर जो है वो खेल के मैदान साफ सुत्री सुवी धाये के लाड़ी लड़कियों के लिए वो दी जान हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनको भी देंगे और अहर्याना विधान सबा के जो स्पीकर हैं उनको भी देंगे और मिलने का आज का हमारा प्रोग्राम गवर्नर महुद्दे के साथ है जनवादी मायला समीती भारी संख्या में इसके अंदर आये हैं खेतमल्दूर यूनियन है इसके अंदर ऑखिल भारत्य किसान सबा है इसके अंदर व५प अधिकार मंच है तमाम 16-17 संगठन है लेकिन ये संगठन ये मत सोचो कि ये संख्या ये अभी तो जो है परमुख लीडर्शिप ही आई है एक ये ट्राइल है सरकार को हम चेतावनी देने के लिए आए है अने था ये लडाई और आगे बढ़ेगी ये तो अभी एक है लडाई तो अभी बाकी है जब तक फीडिता को नखाय नहीं मिलता ये लडाई जारी रही दो कि अधर अ थी है पड़ा कि पर दो